बीते एक जुलाई से जो अपराध न्याय व्यवस्था है उसमें परिवर्तन किया है सरकार ने, और सरकार का दावा है कि जो परिवर्तन किया है इससे जो हमारी न्यायिक प्रक्रिया है उसमें बहुत तेज़ी आएगी और जल्द जो है उसका केसेस का निपटारा होगा। हमारे साथ वरिष्ठ अधिवक्ता हैं मुचकुंद सिंह साहब, लगभग 50 साल से ज़्यादा की आपकी प्रैक्टिस हो चुकी है, एक्स प्रेसिडेंट है जिला बार के, और हमसे पूछेंगे कि ये पूरा जो ये बदलाव आया है इसका क्या असर रहेगा।
इसका देखिए, मेरी समझ में तो कोई असर नहीं आना है। आए दिन हाई कोर्ट से आदेश आते रहते हैं कि इनकी स्पीडी ट्रायल किया जाए। तमाम एक्ट में दिया हुआ है कि इसको छः महीने में डिसाइड किया जाए, डायरेक्शन है बेल एप्लीकेशन पंद्रह दिन में डिसाइड की जाए, लेकिन होता कुछ नहीं है। अगर नहीं डिसाइड करेंगे तो क्या फ़र्क पड़ेगा? कोई एक्शन उनके खिलाफ होता नहीं है। अधिकारियों को अपना काम करने का तरीका है, वो उसी तरीके से करेंगे। अगर अधिकारी नहीं बदलता है तो कोई परिवर्तन का फ़ायदा नहीं। दूसरी बात यह कि बेसिकली कोई परिवर्तन हुए नहीं, उसी को रिपीट करके आगे पीछे कर दिया गया है। इससे अच्छा सीपीसी की तरह से अगर अमेंड कर दिया जाता तो ज़्यादा बेटर होता। और ज़्यादा इसी में अगर कोशिश की जाए, जजेस अगर चाहें, देखिए मैं मानता ये हूँ कि सारी व्यवस्था को संचालन करने का अधिकार न्याय न्यायपालिका में है। न्यायपालिका चाहे, यही न्यायपालिका थी, मुकदमे जल्दी इस पर तय हो जाते थे। आज वो बिल्कुल विमुख रहते हैं। अदालतों के एक प्रैक्टिस हो गई कि अदालत पे कोई बैठता नहीं है, वकील इधर उधर के मिल करके किसी तरह से मुकदमे करवाते हैं, तो इससे कोई ज़्यादा फ़र्क पड़ना नहीं है। आ, कुछ लिख दीजिए किताब में, आ, हमारा संविधान बना हुआ है, आ, माना जाता है कि संविधान लागू नहीं हो रहा है, एक्ट कानून बने रहते हैं, लेकिन प्रक्रिया जो चलती है वो पुराने ढर्रे चला करती है, व्यावसायिकता बनी हुई है, तो इससे कोई फ़ायदा नहीं।
सिंह साहब, ये सरकार को क्या ज़रूरत लगी कि रातों रात एकदम से इसको इसका अमेंडमेंट करा दिया, और क्या इसको धीरे धीरे इसमें चेंजेस लाने चाहिए थे, क्या लगता है आपको?
हाँ, हमें तो यही लगता है कि इसमें परिवर्तन धीरे धीरे करना चाहिए था, जैसे सीपीसी में हो चुका है। इससे पहले सीपीसी अमेंड हुई है और कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। उसी तरह अगर चाहते तो सीआरपीसी और आईपी आईपीसी और एविडेंस एक्ट तीनों को जो सेक्शंस जहां उनको लगती थी कि ये नहीं होना चाहिए, समय के साथ परिवर्तन जरूरी है, वो कर सकते थे। वो ऐसा ना करके सिर्फ एक ख्याति गेन करने के लिए कि हमने इंग्लिश जो पीरियड का कानून था हटा दिया। एक्चुअली आपने हटाया कुछ नहीं है, वो वही है, वही का वही, तो ये व्यर्थ है।
अच्छा, आप जैसे 50 साल 60 साल से प्रैक्टिस कर रहे हैं आपने बताया, तो आपके ज़बान पे है आईपीसी, सीआरपीसी, अब जब अदालत में जाएँगे तो एक बार कुछ झिझक लगेगी क्या?
झिझक, बिल्कुल झिझक क्या है, बार बार सोचना पड़ेगा कौन सेक्शन है, किसका कंपैरिजन है, एक्चुअली याद नहीं होगा, अदालत से माफ़ी मांगनी पड़ेगी, <laughs> कई बार गलती होगी, तो ये सब समस्या।
कहते हैं आईपीसी में 511 धाराएँ थी, अब जो बीएनएस है उसमें तीन सौ अट्ठावन धाराएँ हैं, 21 नए अपराध इसमें शामिल किए गए हैं, इकतालीस अपराधों में कारावास की अवधि बढ़ाई गई है, बयासी ऐसे जुर्मानों की रकम उसमें बढ़ाई गई है। तो ये सब में जो चेंजेस आए हैं इसके लिए क्या करना पड़ेगा?
कुछ नहीं, हम हमारी समझ में तो ये है कि जो भी फ़ाइन है, एक उसके जजेज के पावर्स होते हैं, अपने जज अपनी पावर के अंदर फ़ाइन कर सकता है। कम ज़्यादा गेन करने के लिए, आर्थिक लाभ के लिए सरकार चाहती है कि आर्थिक लाभ हो, मुवक्किलों को टैक्स किया जाए, इसलिए उन्होंने बढ़ा दिया है टैक्स, अगर जुर्माना, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ना है।
अच्छा अच्छा जी
और और एक देखें कि आप जो सेंटेंस होता है या जो सज़ा होती है उसका बेसिस क्या है और वो सज़ा की ज़रूरत क्यों पड़ती है, कानून आदमी क्यों तोड़ता है, इन सब चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए। उस पर कोई बल नहीं दिया गया है, पुलिस को ज़्यादा अधिकार दे दिए गए हैं। अब पुलिस को ज़्यादा अधिकार दे देने से पुलिस उसका दुरुपयोग करेगी और सभी जानते हैं कि पुलिस दुरुपयोग कर रही है। उनके जो द्वारा बयान लिखे हुए उनकी कोई वैल्यू नहीं होती, इसीलिए तो ये सब जानते हुए भी अगर उनको ज़्यादा छूट दी जाएगी तो शोषण होगा समाज का।
सर, वही दूसरी तरफ जो सरकार की तरफ से जो पक्ष रखा जा रहा है उसमें यह रखा जाए कि पुलिस के पास शक्तियाँ कम थी, मेहनत करते थे, केस जब जाता था अदालत में तो उसमें आसानी से जमानत हो जाया करती थी।
पुलिस का अगर स्टेटस देख लिया जाए, जो दरोगा कल हो जाता है उसके स्टेटस अगर गवर्नमेंट जांच करवा ले तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा कि इनको पावर्स ठीक नहीं थी। आज भी उसका दुरुपयोग धड़ल्ले से होता है। तो ये सरकार का कहना बेमाने है कि साहब पुलिस को पावर्स कम थी। अरे पुलिस को सारी पावर्स थी, चाहे जिसको पकड़ ले जाए, चाहे जिसको बेइज्जत कर दे, तो ये व्यर्थ है।
तो इसका पोस्ट भी तो नहीं हो रहा है कहीं?
नहीं, अपोज क्या करें अब, अगर ये सच पूछें तो हम अब भी बहुत ज़्यादा कॉन्शस नहीं हैं अपने दायित्वों के प्रति। जो होगा देखा जाएगा, इस पे विश्वास करते हैं और ये जानते हैं कि कोई सुनने वाला भी नहीं है। हम चाहिए तो ये था गवर्नमेंट को ये कानून पहले से ही प्रचारित करते, इसकी कॉपियाँ बांटते, जो प्रपोज्ड अमेंड जो अमेंडमेंट थे, जो जो ये एक्ट बनाया है, वकीलों को मुहैया कराते तो वकील इसका विरोध भी करते और सही राय भी देते। लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं, चुपके चुपके से हो जाता, अखबार निकाल दिया, एक आध कापी भेज दिया, किसी की नोटिस में आया, किसी की नहीं आया, तो इसलिए इसका अपोज नहीं हो पाया।
तो इस चर्चा में हम शामिल करेंगे ज़िला बार एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं और बहुत ही जाने माने वकील भी हैं, हिसाल बारी किदवई। आप पूरी बातें भी सुन रहे थे जो हम लोग की चल रही है ताली। तो ये जो नया कानून बदलाव और सरकार के दावे, उधर वकीलों की परेशानी, सबकी अपनी अपनी बातें, इनमें आपका क्या सोचना?
देखिए, बॉटल का रैपर बदलने से परवेज़ सिरका अंदर का नहीं बदलता। अभी हमारे सीनियर ने बताया कि बेसिक वही है और जहाँ पर बेसिक उन्होंने बदले हैं वो इतने बड़े फ़र्क हैं कि उनसे उन सेक्शन का बेस ही हिल गया है। जैसे 156 थ्री में हमारे यहाँ जब कोई आता था और कहता था कि हमारी एफआईआर पुलिस ने नहीं लिखी, तो उसमें थाने से एक रिपोर्ट मंगाई जाती थी कि ये केस पहले से रजिस्टर तो नहीं है, और वो थाने वाले चाहे वहाँ से एक प्रॉपर इंक्वायरी करके आपको रिपोर्ट भेजे हैं कोर्ट में, लेकिन उसका सिर्फ उतना पार्ट एडमिसिबल होता था कि वो केस रजिस्टर है या नहीं। अभी उन्होंने चेंज किया कि थाने से जो रिपोर्ट तलब करेंगे वो जो इंक्वायरी होगी वो वो प्रियर इंक्वायरी उसकी एडमिसिबल वैल्यू होगी और उसको वो पार्ट ऑफ ऑर्डर करेंगे। अभी तक होता था कंप्लेंट केस में जब सेक्शन 200 में हम आते थे तो कंप्लेनेंट के बयान होते थे, कंप्लेनेंट के सपोर्ट में दूसरे लोगों के बयान होते थे और उन बयान के आधार पर एक समनिंग आर्ग्यूमेंट होता था, बहस होती थी। उस बहस पर और बयान पे जो चीज़ें बन रही होती थी कोर्ट को लगता था उन सेक्शन में समनिंग होती थी। अगर नहीं होते थे तो समनिंग नहीं होगी। अभी अब उन्होंने कहा है कि प्रियर टू समनिंग वो विपक्षी को बुलाएंगे, अपोजिट पार्टी को, और उससे भी पूछेंगे। इसकी प्ली उन्होंने ली कि नहीं इसके आड़ में फेक केसेस होते हैं, तो फेक तो एफआईआर भी होती हैं। एफआईआर में उन्होंने क्या कर दिया कि तीन से सात साल, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो उसके जो मुकदमे हैं उसमें चौदह दिन तक की वो इंक्वायरी करने के बाद वो एक रिपोर्ट फाइल करेंगे, और अगर वो उनको लगता है कि ये आगे इन्वेस्टिगेशन करने के लायक नहीं है तो वो केस वहीं डंप हो जाएगा। अब आप सोचिए कि इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को एक तरह से बस उन्होंने इन्वेस्टिगेटिंग मजिस्ट्रेट नहीं बनाया है। कोर्ट की जो फाइलिंग है कंप्लेंट केस या एक सौ छप्पन तीन, उसको उन्होंने डिस्करेज किया और पुलिस के पावर ज़रा बढ़ा दिए। तो पुलिस ज़ाहिर है मैं ये नहीं कहता कि सौ में सौ ख़राब हैं, सौ में सौ अच्छे हैं, उसमें अच्छे भी लोग हैं ख़राब भी, लेकिन जब कोई कानून बनता है तो आपको ख़राब लोगों के हाथ में हथियार या अस्तुरा नहीं दिया जाता है। अस्तुरा चलाने वाले के ही हाथ में अच्छा लगता है, अस्तुरा बंदर के हाथ में नहीं अच्छा लगता है। वो पुलिस जो एम वी एक्ट से लेके टाडा और पोटा तक का मिसयूज़ करती है, उसके हाथ में अगर आप तीन साल और सात साल तक के मुकदमों का या किसी भी तरह के मुकदमों में असीमित अधिकार दे रहे हैं तो क्या गारंटी वो मिसयूज़ नहीं करेगी। इसके इसके अलावा जो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स हमारे सामने आ रही हैं। जो किसी भी मुकदमे में प्रोसिक्यूशन और judiciary judiciary is suppose to be the neutral one जो दोनों साइड की बहस सुन के ये तय करती है कि नहीं इसमें कौन सही हो सकता है, कौन गलत। तो आपने जुडिशरी को ट्रेनिंग दी, इस नई संहिता की, और प्रोसिक्यूशन को ट्रेन किया, अपने प्रोसिक्यूटर्स आपने रेडी किया। जो 90 परसेंट मुकदमा जो है फ्रीलांसर एडवोकेट लड़ता है, इसके बारे में आप जब से आपने एक फरमान जारी किया कि एक जुलाई से होगा, आज की तारीख तक कोई भी लॉ मिनिस्ट्री का या हमारी काउंसिल्स का किसी का भी एक इंस्ट्रक्शन नहीं आया है कि आपको इस पर सिंपोजियम करानी है, जबकि कम से कम दो तीन साल तक आपको सेमिनार करानी चाहिए, वर्कशॉप करानी चाहिए, सिंपोजियम करानी चाहिए, डायलॉग्स कराने चाहिए, उनके सामने वालों की शंकाएँ और उनका निवारण होना चाहिए। क्योंकि जब हम लोग एलएलबी कर रहे थे तो हमने सरकार के अथराइज्ड इंस्टीट्यूशन से, कॉलेजेस से एलएलबी किया। उनके नॉर्म्स पर, उनके स्टैंडर्ड पर जो एग्ज़ाम था उसको हम लोगों ने फेस किया। उसमें जब अपीयरिंग हम नंबर क्वालिफाई कर पाए, हमारे यहाँ पासिंग मार्क 48 परसेंट होते हैं, उसके ऊपर हमको नंबर मिले, डिग्री मिली, हमने एक बार काउंसिल में आ, सारी फॉर्मेलिटीज़ अदा की और तब कहीं जाके हमको तीन चार साल बाद प्रैक्टिस का मौका मिला। यहाँ पर और बेसिक कोड आपने बदल दिया और राइट फ्रॉम बिगनिंग पहले दिन से आपने मान लिया कि नहीं ये कोड हमको आता ही होगा। तो परवेज़, अगर किताबें ही सब कुछ थी तो टीचर दुनिया में कभी ना होते। आप अगर किताब दे के निश्चिंत हो जाते हैं तो फिर टीचर किस बात के होते हैं? किताबों को का नरेशन, उसकी व्याख्या करने के लिए आ, हमारे टीचर होते हैं। और आ, वकालत ऐसा पेशा है जहाँ पर 99.9 परसेंट एडवोकेट अपने करियर की शुरुआत एज जूनियर करते हैं। और हमारा पेशा इसीलिए स्टैंड कर रहा है क्योंकि यहाँ सीनियर जूनियर रिलेशनशिप है और हम ऑन our own कोई इंडिपेंडेंट होकर शुरुआत नहीं करते हैं। मोस्ट ऑफ अस आते हैं और किसी न किसी सीनियर के साथ थियोरेटिकल नॉलेज एक अलग चीज़ होती है, उसके प्रैक्टिकल पहलू दूसरे होते हैं। तो आप किताब देके कैसे निश्चिंत हो सकते हैं? आप किताब की इंपॉर्टेंस जान रहे हैं और टीचर की इंपॉर्टेंस नहीं जान रहे हैं, मुझे लगता है सबसे बड़ी खामी इसमें है। इसके अलावा जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं लोग, पाँच दस साल से वो जे की तैयारी कर रहे हैं, ए पी ओ की तैयारी कर रहे हैं, जैक की तैयारी कर रहे हैं, आप सोचें कि वो तो रातों रात पैदल हो गए बेचारे। वो जिस कोर्ट की तैयारी कर रहे हैं वो कोर्ट ख़त्म हो गया। अभी एलएलबी जो लोग कर रहे हैं उनके भी सिलेबस नहीं बदले हैं। वो जो तीन साल पढ़ने के बाद और ढाई साल पढ़ने के बाद वो सिर्फ छः महीने संहिता पढ़ेगा और आप मान लेंगे कि वो कैपेबल है।
आपको ये सारी चीज़ें पहले से असेस करनी चाहिए। मेडिसिन और एक्ट कभी भी जल्दी में मार्केट में नहीं लाया जाता, क्योंकि उसका फ़ायदा आपको दिखता है फ़ौरन, नुकसान उसके पता चलने में आपको ज़माना बीत जाता है। और जब नुकसान उसके सामने आते हैं तब तक फिर उसको उससे निपटने का, ओवरकम करने के रास्ते नहीं रहते। तो ये एक्ट लागू करने में इनको दो तीन साल कम से कम टाइम लेना चाहिए था। और जो जो उनके नंबर्स उन्होंने बदल दिए कि तीन सौ छिहत्तर उन्होंने तिरसठ में बदल दिया या फला सेक्शन फला में कर दिया, ये एक ज़बान पर जो हमारे चढ़ा हुआ है ना 302, जिसको कुछ नहीं पता कचहरी के बारे में, वो जानता है कि 302 का मतलब मर्डर होता है, तीन सौ छिहत्तर का मतलब रेप होता है। ये जो माहौल टीच करता है किसी को, वो आपने पूरे माहौल की टीचिंग स्पॉइल कर दी, उस चीज़ को ख़त्म कर दिया। ये आ, सबसे बड़ी इनकी कमी है। और मुझे लगता है कि एक प्रॉपर बादल जब छाते और तब इस संहिता की बारिश होती, वो ज़्यादा बेहतर होता।
सरकार का दावा है कि शुरू में दिक्कतें आएंगी, लेकिन ये इस पूरे बदलाव के पीछे जो उनकी मंशा है वो ये है कि आम आदमी को न्याय मिले और त्वरित न्याय मिले।
त्वरित न्याय कैसे मिलता है? आज से 20-25 साल पहले जब रेलवे रिजर्वेशन काउंटर पे इंसानी हाथों से रिजर्वेशन होता था, तब भी लाइन लगती थी। आज कंप्यूटर्स लगे हैं तब भी, इसलिए कि कंप्यूटर पर जो चलने वाली उंगली वो इंसानी है ना। किसी भी सिस्टम का जब आ, मैं कमेंट ही कर रहा हूँ, जब भारतीयकरण होता है, जब उसके इम्प्लीमेंटिंग हैंड्स सही नहीं होते हैं, जब तक आ, आप एक अच्छी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी नहीं बनाते हैं, जब तक आप एक अच्छी जुडिशरी जनरेट नहीं करते हैं, तब तक सिर्फ आप एक्ट बदल देंगे, आप उसमें पनिशमेंट बदल देंगे, उसके जुर्माने बदल देंगे, और उससे अगर आप ये सोचेंगे कि पूरी दुनिया सही हो जाने वाली है, सिस्टम सही हो जाने वाला है, तो ये सिर्फ ख्वाब है। और ख्वाब मुझे लगता है सोने में ही देखे जाए बेहतर है, जगने में तो अमल में नहीं लानी चाहिए।
जो भारतीयकरण की बात है, हम अगला सवाल आपसे लेंगे, लेकिन उससे पहले वरिष्ठ उपाध्यक्ष हमारे साथ देवेंद्र यादव जी, ये जो सरकार कह रही है कि वो जो पहले के कानून थे वो कानून बरतानिया हुकूमत के थे, अब भारतीय कानून लागू हो गए, तो ये भारतीय कानून और पुराने कानून का ये जो बदलाव है, इसका क्या फ़र्क है?
इसका फ़िलहाल अभी तो कोई फ़र्क नहीं दिखता है। पुराना कानून हर आदमी की ज़ुबान पे रटा हुआ है और नए कानून के बारे में ना हम लोगों को कोई कोचिंग कराई गई है, ना बताया गया है, ना कहीं कुछ।
नहीं नहीं, मेरा सवाल ये है कि इसमें भारतीयता कहाँ से नज़र आएगी?
इसमें
सिर्फ नाम से नज़र आएगी कि धाराएं बदलेंगी, न्याय पे असर पड़ेगा, ये पूछने का मतलब।
जी जी, न्याय पे असर पड़ेगा, इस पे न्याय पे असर पड़ेगा। और जो पुराना जो कानून है उसको सब लोग रटे हुए हैं, हर एक की ज़ुबान पे है कि इससे ये होता है, इससे ये होता है। और इसमें अभी बहुत जल्दबाजी कर गए, सरकार जो है बहुत जल्दबाजी कर गई और इतनी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए थी।
तो फिर लौटता हूँ अध्यक्ष जी की तरफ। ये जो शक्तियाँ बढ़ाने का बार बार सभी लोग, सभी वकील का ये वो है कि इससे पुलिस की शक्तियाँ बढ़ जाएँगी, मिसयूज़ होगा। तो ये मिसयूज़ क्यों कहा जा रहा है इसको?
मिसयूज़ देखिए, मिसयूज़ का डर हमेशा उससे होता है जिसके पास ताकत होती है, और ये एक सर्वमान्य सत्य है कि पुलिस से ज़्यादा ताकत किसी के पास नहीं होती है। जिसके हाथ में डंडा होगा आपको डर उसी से लगना चाहिए, भले वो जितना शरीफ हो। तो जिसको आप डंडा उसके हाथ में दें जिसको सबसे कम उसका इस्तेमाल आता हो या जो सबसे कम उसका इस्तेमाल करता हो। तो पुलिस चूँकि गुजरे कल में कई ऐसी अपनी पावर का मिसयूज़ कर चुकी है, तो जाहिर है आने वाले कल में भी उसके उस रवैये को लेकर डर है। और अगर आप शहर में सिग्नल बदल देते हैं, ट्रैफिक सिग्नल, तो जुर्माने इम्पोज करने से पहले आपको सबको उन सिग्नल्स की जानकारी देना भी ज़रूरी है। यहाँ ऐसा ही हुआ है कि जानकारी के बिना, हालांकि हमारे डिस्ट्रिक्ट जज साहब ने एक जॉइंट सेशन रखा हम लोगों के साथ, अभी हमारे नए जज साहब आए उन्होंने भी आते ही आते इस बारे में बात की, लेकिन ये चीज़ें मुझे लगता है लॉ मिनिस्ट्री की तरफ से पहले होना चाहिए और ये जुलाई से पहले का काम था। साल छः महीने पहले से हम लोगों को इस बात की अवेयरनेस करानी चाहिए थी, हमको इस बारे में लिटरेट करना चाहिए था, हमें जागरूक करना उनकी ड्यूटी है, क्योंकि सिस्टम का सबसे बड़ा और सबसे ज़रूरी पार्ट हम है। अगर हम आ, हमको कोई जानकारी नहीं है और हमको उस चीज़ के बारे में बहुत डिटेल नहीं पता है तो सिस्टम को जाहिर है कहीं ना कहीं स्लो डाउन ही करेंगे। सारी जो हमारी पूरी कुनबा है एडवोकेटिक, इस कुनबे में सबसे बड़ी दिक्कत इसको इस नई संहिता के लागू करने के तरीके को लेके है।
हमारे साथ वरिष्ठ अधिवक्ता हैं, जिला बार एसोसिएशन बाराबंकी के पूर्व अध्यक्ष हैं।
इससे न्याय प्रक्रिया पे बुरा असर पड़ा इस परिवर्तन से। अब हम लोगों ने 40 साल तक प्रैक्टिस की है और जो आज का नया लड़का आया है, हम भी उसी के बराबर हो गए हैं। और ये जो परिवर्तन किया गया, केवल संख्या का परिवर्तन किया गया है, अंदर बॉडी में कोई ऐसा परिवर्तन नहीं किया गया है। कुछ चीज़ें जो बताई गई हैं, जो लिख के आई हैं, जो कानून परिवर्तित किया गया है, इसमें यह है कि जैसे रिमांड के ऊपर पहले चौदह दिन का पुलिस रिमांड होता था, अब ये चालीस दिन का रिमांड कर दिया गया है। जो परिवर्तन किए गए उससे जनता को कोई लाभ ज़्यादा मिलने वाला नहीं है। हाँ, ये है कि अधिवक्ताओं के लिए, अधिकारियों के लिए, सबके लिए एक परेशानी खाली पैदा की गई है। ये केवल संख्याओं का परिवर्तन किया गया है, बाकी इसमें कहीं से कोई ऐसी चीज नहीं लाई गई है जिससे कि जनता का बहुत हित होगा।
तो जो सरकार कह रही है कि सीआरपीसी की जो धाराएं थी उनमें बदला बदलाव हुआ है।
जी हाँ, बदलाव किया है, लेकिन अंदर चीजें वही हैं। उन्नीस बीस का खाली परिवर्तन किया गया है, कुछ चीजें उन्नीस बीस खाली परिवर्तित की गई हैं, बाकी सारी चीजें बॉडी में वही चीजें हैं, केवल संख्याओं का परिवर्तन किया गया है। अगर संख्या संख्या का परिवर्तन न करते हुए ये बॉडी में कुछ चेंज किए होते, संख्याएं वही रहती, संख्या वही बनी रहती, जो पुराने सेक्शन से वही बने रहते, और बॉडी में अगर कुछ चेंज कर दिया तो उससे जनता को ज्यादा लाभ मिलता।
जो है जिला बार एसोसिएशन के पूर्व अध्यक्ष हैं जगत बहादुर सिंह जी, बहुत ही सीनियर एडवोकेट हैं।
जहाँ तक मैं समझता हूँ, इसका कोई असर नहीं है और इससे कोई मतलब भी नहीं है जो ये ये नई न्याय संहिता बनाई गई है। आवश्यकता तो इस समय ये है कि जो विवेचना हो रही है, जिससे विवेचना कराई जा रही है, वो बिल्कुल फेक हो रही ज़्यादातर और निर्दोष जेलों में ठूसे जा रहे हैं। इनको चाहिए कि विवेचना की तरीका बदला जाए, पुलिस को सिर्फ अरेस्ट का रखा जाए और इन्वेस्टिगेशन किसी लॉ जानने वाले और अच्छे जुडिशियल माइंड के लोगों से कराया जाए। होता ये है कि विवेचना जो हो रही है वो बिल्कुल, हम तो समझ रहे हैं इस समय जितनी विवेचना हो रही है, अगर देखा जाए तो उसमें पता नहीं कितने निर्दोष जो हैं वो जेल में जा रहे हैं और कितने दोषी जो है वो पुलिस से मिलभगत करके बाहर मतलब छूट रहे हैं। तो इसका कोई मतलब हमारी समझ से इसका कुछ नहीं है, कोई इससे हमारी समझ से कोई फ़ायदा नहीं है कि पब्लिक को कोई डायरेक्ट फ़ायदा इससे मिलने वाला है। जल्दी न्याय क्या मिलेगा, झूठी विवेचना पर पे आए गए और जल्दी जल्दी न्याय करके और लोगों को इस, इस जो ये व्यवस्था चल रही है न्याय की, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोग जेल चले जाएंगे, ये होगा। पुलिस की शक्तियाँ बढ़ने से अगर पॉजिटिव तरीके से पुलिस करे, नैतिकता समाप्त हो गई है, दिन भर करप्शन के अड्डा बन गए हैं, इनके जो इनको मशीनरी पर कंट्रोल करना चाहिए, नैतिकता बढ़ानी चाहिए और ये देखना चाहिए कि किसी तरह दोषी न बचे और निर्दोष किसी तरह भी जेल न जाने पाए। जो हमारी जो ये न्यायिक व्यवस्था है उसका ये सिद्धांत है कि दोषी भले छूट जाए लेकिन निर्दोष कतई जेल न जाया जाए। मैं कहता हूँ अगर ऑब्जर्व कराया जाए तो पता लगे जेल में जितने लोग बंद हैं उसमें 75% या 60% तो निश्चित रूप से निर्दोष हैं। उससे देखना तो पड़ेगा ही, लेकिन उसमें कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत हम समझ नहीं रहे हैं। वो बुक्स में आई हैं जो ये आई है, क्या कहते हैं ये जो अभी मैनुअल मैनुअल बनाया है तो उसमें बाकायदे एक शेड्यूल बना दिया गया है कि जैसे मान लीजिए ये धारा आईपीसी में ये थी तो इसको कहते हैं बीएनएस,
ये है ई बुक जो वगैरह। जी जी
भारतीय न्याय संहिता, उसको ये है तो देख लिया जाएगा, उसमें कोई बहुत बड़ी दिक्कतें नहीं आएंगी।
जी न्याय संहिता। अच्छा, क्या आपको लगता है कि एक जल्दबाजी में कर दिया गया इसको, धीरे धीरे से चेंज लाना चाहिए था?
हाँ, बिल्कुल जल्दबाजी में किया गया है, इसको धीरे धीरे चेंज लाना चाहिए। और मेरा तो सिर्फ कहना है कि ये सिर्फ जो है विवेचना को दें, या न्यायिक व्यवस्था इस समय इस तरह की है कि एफआईआर दर्ज हुई, अधिकतर लोग जो सही बात नहीं होती है यहाँ भी झूठे हैं लिखाया ज़्यादा, पुलिस को ये है कि उन्होंने चार्जशीट भेज दिया। अदालत की जो तरीका ये है कि कार्रवाई शुरू हुई और एक दो झुट्टा अगर मिल गया, उसने गवाही दे दी, वो जेल चला गया, एकदम आदमी सजा हो गई। तो ये ये ऑब्जर्व करना चाहिए जमीनी स्तर पर कि जिन जिन में इन्वेस्टिगेशन हुआ है, जिन जिन में लोग जेल भेजे गए हैं, इनको अलग से गवर्नमेंट को ये जांच करानी चाहिए कि अगर आप स्पॉट पे जाओगे, जानकारी करोगे तो पता लग जाएगा कौन निर्दोष है और कौन वो है। तो मैं तो ये समझता हूँ कि इस समय ये जो बदलाव हुआ है, इससे कोई हमको लगता नहीं है कि इससे कोई बहुत बड़ा परिवर्तन या कोई बहुत बहुत फायदा पब्लिक को होने जा रहा है।
इसका बिल्कुल निगेटिव है, कोई फ़ायदा नहीं है, न वकीलों का न पब्लिक का, बल्कि इस तरह जटिलता आ गई है कि बहुत से लोगों को अब सीखना पड़ेगा। हमारे लोगों को बहुत इतनी उम्र आ गई, अब सीखते सीखते पता लगा सीख ही नहीं पाएंगे।
तो ऐसा क्या, क्या ऐसा खाली वो तो नाम बदले हैं ना?
नहीं, नाम नहीं, सेक्शन भी बदल दिए हैं कुछ। जैसे अगर परिवर्तन करना था तो यही अमेंडमेंट करके कर सकते थे। कोई सेक्शन डिलीट करना डिलीट कर देते, अमेंडमेंट करके कोई नया सेक्शन बना देते, या जो करते या ए बी सी डी करके बनाए, बहुत से सेक्शन बने थे उसी तरह बना देते। अब जो नया बदल दिया, सब सेक्शन बदल दिए, कहीं कोई कर दिया, कहीं कोई कर दिया, एविडेंस एक्ट भी बदल दिया, सेक्शन बदल दिया, न्याय प्रक्रिया वाली बदल दिया, सब सब तो बदल दिए।
सरकार का दावा है कि जैसे जीएसटी उन्होंने लागू किया था, शुरू में लग रहा था कि बहुत जटिल है, फिर धीरे धीरे लोग उस प्रक्रिया में शामिल हो गए और वही आसानियां हो गई।
नहीं नहीं, ना तो जीएसटी से कोई लाभ है और ना इस न्याय प्रक्रिया के बारे में हम बता सकते हैं, इससे तो कोई लाभ नहीं है, ना वकीलों का, ना पब्लिक का, ना कोई और।
तो इसे त्वरित कहा जा रहा है कि त्वरित लाभ मिलेगा, जल्दी सुनवाइयाँ होंगी, कैसे जल्दी जो पेंडेंसी है वो कम होगी।
ये कुछ नहीं है, भाई एक सौ तिहत्तर एक सेक्शन बना जिसमें पावर पुलिस को दिया गया है कि वो पहले सात साल से कम सजा वाले तो पहले जांच करेंगे, तब एफ आई आर दर्ज करेंगे। तो पता लगा जांचें करते हुए नहीं दर्ज करेंगे, तो उससे तो कोई पब्लिक फ़ायदा नहीं। पहले जाते थे तो एफ आई आर दर्ज हो जाती थी, अब पहले जांच करेंगे, इसके बाद एफ आई आर दर्ज करेंगे।
तो क्या लगता है कि पुलिस के पास ज़्यादा पावर हो गई पुलिस में जो?
ज़्यादा हो गई, अब पुलिस का पहले से ज़्यादा पावर हो गई, क्योंकि जो सात साल से कम सजा वाले हैं उनमें पहले इन्वेस्टिगेशन करके तब एफ आई आर दर्ज करेंगे।
लेकिन आमतौर पर देखा जाता है कि सरकार का कोई नया चेंज आता है तो उसका विरोध होता है, कहीं पे ज़्यादा प्रोटेस्ट नहीं हो रहा तो सरकार को भी लग रहा है कि एक्सेप्टेबल है ये।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं, विरोध मतलब लोग जैसे करते हैं विरोध उस लेवल पर नहीं लोग कर रहे हैं, जबकि करना चाहिए, आंदोलन करना चाहिए कि ये प्रक्रिया न लागू करना चाहिए। उसी कानून जो पहले तीनों एक्ट थे उसी में अमेंडमेंट करके या डिलीट करके बना सकते थे, यही चीज़ ला सकते थे सब, तो कोई प्रॉब्लम ना आती ना वकीलों को, और यही काम ना पब्लिक को कोई नहीं, और यही काम हो जाता अमेंड करके या डिलीट करके।
एक और हमारे सीनियर वकील हैं फर्रुख मुबीन साहब, आप अरे आप मना कर रहे हैं, देखिए इशारा कर रहे हैं कि नहीं बात करेंगे। <laughs> ये इशारा कर रहे हैं कि नहीं बात करेंगे, हालांकि वो
मसाला पूरा पी लिए नहीं जब बताइए अरे जो है।
<laughs> पर भाई मसाला जो है, जब इतना मसाला हो तो ये मसाला जो है वो थोड़ा अंदर चला जाना चाहिए। पर भाई क्या आप क्या सोचते हैं इसके बारे में?
बहुत गलत है, इसमें पुलिस को वो रोल पावर दे दी गई है जो पावर जॉन मैकेले ने भी नहीं दिया था। बिकॉज आपको मालूम है कि दो सौ इकसठ, एक सौ इकसठ में जो बयान दर्ज होते थे वो कोर्ट में एक्सेप्टेबल नहीं थे, जबकि लंदन में पुलिस के सामने दिया गया बयान एक्सेप्टेबल था। उस वक़्त भी लॉर्ड मैकेले को ये बात मालूम थी कि यहाँ की पुलिस उतनी निष्पक्ष नहीं है जितनी लंदन वगैरह की है, इसीलिए उन्होंने कहा था कि एक सौ इकसठ में दिया बयान कोर्ट में एडमिसेबल नहीं है। अब उन्होंने पुलिस को इतनी पावर दे दिया है कि पुलिस को एफआईआर करने में ही इतनी प्रॉब्लम हो जाएगी, एफआईआर कराने में ही घूस देना, प्रेशर लगाना, एफआईआर ना हो उसमें प्रेशर लगाना, इतना हो जाएगा। और पावर उनके पास अनलिमिटेड है, दे कैन डू एनीथिंग.
इसको आम तौर मतलब आम भाषा में समझाइए कि किस तरीके की पावर हो गई है।
अब यही पावर हो गई कि पहले सात साल से कम की सज़ा में आप एफआईआर दर्ज कर लेते थे, गिरफ्तारी नहीं होती थी।
जी,
अब एफआईआर भी दर्ज करने से पहले वो पूरा उसका जांच करेंगे।
जांच।
अब जांच कितनी निष्पक्ष करेंगे ये हिंदुस्तान की पुलिस के बारे में आपको बेहतर मालूम है, आप पत्रकार हैं, आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। हम लोग तो ये बात समझते हैं कि अब एफआईआर कराने के लिए हम लोगों को फीस मिलेगी, ये मालूम है कि एफआईआर कराने की वो होगी। एफआईआर से, एफआईआर में मुलव्विस लोगों को बचाने से ज़्यादा जो पीड़ित हैं उनकी एफआईआर कराने में प्रॉब्लम होगी।
जो गलत एफआईआर तो पहले भी हो जाती थी,
अभी भी होंगी गलत एफआईआर। अब सही एफआईआर कराने के लिए पीड़ित को दर दर भटकना पड़ेगा, क्योंकि वो टोटल पुलिस के उसके ऊपर हो गया, जी चाहे करें जी चाहे ना करें। एक चीज़ अच्छा किया उन्होंने जो ज़ीरो एफआईआर करा दिया है, ये एक पॉजिटिव है इसमें जो हमको नज़र आता है एज एन एडवोकेट। पहले क्या था कि जहाँ पे आपका हुआ है वहीं पे जाके आप एफआईआर कर सकते हैं, अदर देन लेडीज़ वाले जो केसेस थे उसको छोड़ के उसमें ज़ीरो एफआईआर थी। अब उन्होंने सब में कर दिया है कि आप ज़ीरो एफआईआर करा सकते हैं और वो फिर वापस वहाँ पे आ जाएगी जिस थाने में से रिलेटेड वो एफआईआर होगी। ये एक पॉजिटिव है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नेगेटिव है, लेकिन लेडीज़ वाले केसेस में, लेडीज़ के केसेस में ज़ीरो एफआईआर होती थी।
नहीं तो जीरो एफआईआर तो पहले भी वो चले डिस्कस
अब उन्होंने सब में कर दिया है कि आप एफआईआर करा दीजिए, पास के थाने में जाके वो रिलेटेड थाने में ट्रांसफ़र हो जाएगी। तो ऐसा नहीं है कि सब कमियां हैं, लेकिन पुलिस को पावर ज़्यादा दे दी गई है जो कि लॉन्ग रन में बहुत प्रॉब्लमेटिक होगी।
जी।
और इसका अब आजकल तो हर चीज़ का सियासी इस्तेमाल किया जाता है, इसका भी देखिएगा लॉन्ग रन में सियासी इस्तेमाल होगा।
अच्छा वो जी ये बताइए कि इतनी जल्दबाजी में करने की ज़रूरत थी क्या?
नहीं नहीं, कतई ज़रूरत नहीं थी। पब्लिक राय लेते या पूछते जाते कहीं कुछ राय लेने के बाद इस तरह का एक्ट बनाना चाहिए। ऐसे थोड़े ऐसे बना दिया, तीन दो तीन चार लोग बैठ करके और पूरा एक्ट हो गए।
और यहाँ पब्लिक राय लेने कहीं नहीं, कोई राय नहीं ली गई, कई बार एक्ट बन गए।
तो एक तरीके से फिर से आप लोगों में एडमिशन हो गए, पूरी पढ़ाई वढ़ाई फिर से हो।
अरे बिल्कुल सब याद करना पड़ेगा अब सब, अब याद होगा नहीं, अब इतनी उम्र हो गई, अब याद करना भी कठिन हो गया। हाँ।
मतलब अदालतों में भी आप जब जाएंगे तो तैयारी करके और थोड़ा सा किताब लेके और वहाँ पे धाराएं भी देखनी पड़ेंगी एक बार, जो दिमाग में रटी हुई हैं वो।
अब जब हम लोग किताब जाएंगे, कोई धारा पढ़नी होगी तो पहले किताब पलटेंगे, किताब दे करके तब धाराएं याद करके तब ले करके, या किताब ले करके जाएंगे तभी वहाँ बताएं, तभी धाराएं याद होंगी।
जयकुमार जी हैं। जयकुमार जी, ये जीरो एफ आई आर तो पहले भी होती थी कि घटना जैसे बारह, आप यहाँ से टैक्सी से गए लखनऊ में, घटना हजरतगंज में होती, वहाँ आपने एफ आई आर दर्ज कराई, जीरो पे बाद में दूसरे थाने में ट्रांसफर हो गई।
जी, विवेचना फिर जहाँ की घटना होती थी वहीं होता था, एफ आई आर वहाँ दर्ज हो जाती थी और फिर यहाँ क्राइम नंबर पड़ जाता था संबंधित थाने पे।
जी। इसमें इसमें क्या नया क्या हुआ?
इसमें नया कुछ नहीं हुआ। अब जैसे पहले भी था कि एफ आई आर ऑनलाइन होनी चाहिए, दर्ज होना चाहिए, लेकिन नहीं दर्ज करते हैं अधिकारी लोग, जो है वो पोर्टल ही नहीं खुलवाते हैं, दर्ज ही नहीं होती। अब भी हुआ है लेकिन फिर भी नहीं हो पा रही।
तो मॉनिटरिंग की इसमें ज़रूरत है फिर से और ज़्यादा।
बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, फिर से इस पर विचार होना चाहिए।
तो ये अलग अलग राय हैं और ज़्यादातर हम लोगों ने बात की है, वरिष्ठ अधिवक्ताओं से बात की है और सभी का कहना है कि सरकार का ये कदम जो है वो जल्दबाजी में लिया गया है। थोड़ा बीच में समन्वय स्थापित करना चाहिए था, सेमिनार्स होने चाहिए थे, इसको उस पर चर्चा होनी चाहिए थी, उसके बाद फिर ये कानून में बदलाव करना चाहिए था। और ये बहुत जल्दी लिया गया कदम है और इसका पॉजिटिव निगेटिव दोनों तरीके के जो है वो असर इस पर देखने को मिलेंगे।